हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। प्यारे बच्चों, आईटी वाले बच्चों के लिए एक शानदार अपडेट आ रही है। ECIL Electronics Corporation of India Limited, जो कि परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत आने वाला भारत सरकार का सरकारी डिपार्टमेंट है। आईटी वाले बच्चों के लिए परमानेंट वैकेंसी है। ये सैलरी बहुत अच्छी है, लगभग पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास में आपको सैलरी मिल जाएगी। लगभग तीन चार ट्रेड के लिए यहाँ पे वैकेंसी रखी हुई है। परमानेंट आपके लिए साठ साल तक के लिए नौकरी रहने वाली। एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। वैसे इसके फॉर्म है वो लगभग तेईस मार्च से स्टार्ट हो गए थे और आपका तेरह अप्रैल फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी, लेकिन इसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया। बीस मई तक आप इस अब इसके लिए आवेदन कर पाओगे। कौन कौन आवेदन कर पाएगा, कैसे आवेदन करना है, एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं आ चुका हूँ अप्लाई करने की, और ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दूंगा। साथ ही एक चीज़ मैं आपको और बोलना चाहता हूँ भी, भर्तियों में आजकल है ना अप्लाई करने के लिए जो चार्ज है वो शुल्क है वो काफ़ी ज़्यादा हो गया। पाँच सौ सात सौ रुपये तो नॉर्मल है। कई भर्तियों में तो एक हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ रुपये तक चार्ज लिया जाता है। तो आप अपनी तैयारी है उसको शानदार तरीके से पहले कर लीजिए, है ना। तैयारी करने के बाद में जो आप एग्जाम दोगे तभी सिलेक्शन होने के चांसेस रहेंगे। महीने भर तैयारी करते हो, डेढ़ महीने तैयारी करते हो, एग्जाम हो जाता है, उस उसके बाद में तैयारी छोड़ देते हो, फिर नई भर्ती आती है उसमें इतना खर्चा करते हो, एग्जाम दे के जब वापस घर पे आते हो तो दो तीन हज़ार रुपये का अमाउंट टोटल लग जाता है आपका। इतना बड़ा अमाउंट उन सब मतलब गार्जियंस के लिए जो खेती बाड़ी का काम करते हैं या फिर दिहाड़ी मजदूरी का काम करते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा होता है। और जब आप अमाउंट बार बार उनसे मांगते हो तो कई बार वो बोलते ही होंगे कि भी तू पढ़ाई नहीं कर रहा, नौकरी नहीं लग रहा, हम पैसे नहीं देंगे। लेकिन बाद में वो लास्ट में आपको दे ही देते, क्योंकि वो भी सोचते कि पैसे की वजह से बच्चा वो एग्जाम देने से वंचित नहीं रहे। लेकिन आपको इसके बारे में थोड़ा सोचना है, पढ़ाई आपको अच्छी तरीके से पहले कंप्लीट कर लेनी है, खास तौर से टेक्निकल बहुत ही अच्छी तरीके से पहले तैयार कर लीजिए। उसके बाद में आप एग्जाम देने के लिए जाओगे तो एक अलग ही मज़ा आएगा, एक अलग ही मोटिवेशन आएगा और उस मोटिवेशन का आपको एग्जाम में फ़ायदा भी मिलेगा। पढ़ने वाले बच्चों का सिलेक्शन भी होता है, लेकिन रेगुलर पढ़ाई करोगे, पहले सिलेबस कंप्लीट करोगे, तभी आज के टाइम में सिलेक्शन हो पाना संभव हो सकेगा, है ना। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी हुई रखनी है। टेक्नीशियन ग्रेड टू के नाम से यहाँ पे वैकेंसी है और इसका नोटिफिकेशन यहाँ पे क्लिक करते ही आपको मिल जाएगा। Click here for more details का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसकी डेट को एक्सटेंड किया गया, कैरी करना फर्स्ट दे रखा है, इस पर क्लिक करते डेट एक्सटेंड करने का नोटिफिकेशन आप देख पाओगे। बीस मई तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। आवेदन करने के लिए click here to apply for the post का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आप आ, क्लिक करके इसके लिए आप आवेदन कर सकते हो। नोटिफिकेशन ऑलरेडी मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, कंप्लीट चीज़ें मैं आपको रीड करके अच्छी तरीके से बता देता हूँ। लेकिन देखिए एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, यहाँ पे फ्रेशर्स बच्चे आवेदन नहीं कर पाएंगे। दो प्रकार के बच्चे आवेदन करेंगे, एक तो वो जिनके पास में आईटी प्लस एक साल का अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट है, या फिर जिनके पास में अप्रेंटिसशिप नहीं है एक साल का एक्सपीरियंस है तो वो बच्चे भी आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा तो आप में से नहीं होंगे, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे होंगे जिनके पास में ये चीज़ें मिल जाएगी, क्योंकि एक्सपीरियंस या फिर अप्रेंटिसशिप दोनों में से एक होना जरूरी है। तो और जिनके पास में ये न्यूज़ पहुंच रही है, जिनके पास में ये चीज़ें हैं, उनको इतने कि एक्स्ट्रा ही फायदा मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन थोड़ा कम रहने वाला है। तो एलिजिबल हो तो इसके अंदर आपको आवेदन जरूर कर देना है ना। जैसे कि मैंने आपको बताया, इस भर्ती का नोटिफिकेशन पहले ही आ ही चुका था, लेकिन डेट इसकी बढ़ा दी गई है। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड के बारे में अगर अपन बात करें तो टोटल सेवन वैकेंसी रखी गई है। Electrician Trade के बारे में अपन बात करें तो छः वैकेंसी रखी गई है। मशीनिस्ट ट्रेड के लिए सात वैकेंसी रखी गई है। Fitter ट्रेड के लिए टोटल दस वैकेंसी, इस हिसाब से टोटल मिलाकर के तीस वैकेंसी यहाँ पे रखी गई है। कैटेगरी वाइज वैकेंसी है वो भी आपको आगे देखने को मिल जाएगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में अगर अपन बात करें, देखिए अधिकतम आयु सीमा यहाँ पे सत्ताईस वर्ष रखी गई है, जो कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट को कट ऑफ डेट यहाँ पे माना गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस में आपको देखने को मिल जाएगी ये चीज़ें, जैसे कि आपके पास में आईआईटी है, उसके बाद एक साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप आवेदन कर पाओगे, या फिर अगर आपके पास में आईआईटी का सर्टिफिकेट है, एनएसी यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप है, तो भी आप यहाँ पे आवेदन करने के लिए एलिजिबल रहोगे। बाकी देखिए एज के अंदर रिलैक्सेशन एस सी एस टी वाले बच्चों को मिल ही जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे डॉक्यूमेंट की आपको जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। उसके बाद सैलरी के बारे में अगर अपन बात करें तो आपकी जो बेसिक फी है वो बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये रहने वाली, यानी कि आपका डीए वगैरह टोटल अपन बोनसेज वगैरह मिला लेंगे सारी चीज़ें, तो लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास में आपकी सैलरी बन जाएगी। उसके बाद में अदर बेनिफिट्स भी आपको यहाँ पे दे रखे, अच्छी तरीके से रीड कर सकते हो। नोटिफिकेशन में आपको Telegram चैनल पर भी प्रोवाइड करवा दूंगा। सभी प्रकार के सरकारी तकनीकी भर्तियों की जानकारी आपको Telegram चैनल में सबसे पहले मिलेगी, नोटिफिकेशन भी वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, ऑलरेडी आठ हज़ार के आसपास में बच्चे जुड़ चुके हैं, तो आप भी ऐड हो जाइएगा, क्योंकि Telegram को दिन में एक बार भी चेकआउट कर लेते हो तो सभी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी मिल जाती है। यूट्यूब से तो कई बार आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, कई बार नोटिफिकेशन मिलता भी नहीं है, तो वो थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है। कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। जिनकी अच्छी तैयारी है ना उनके लिए तो ये वैकेंसी भी ठीक ठाक ही है, क्योंकि अप्रेंटिसशिप और एक्सपीरियंस वो वाली चीज़ें भी रखी हुई है, तो कोई दिक्कत है नहीं। एलिजिबल हो तो आवेदन यहाँ पे जरूर करिएगा, ठीक है। और मेथड ऑफ सिलेक्शन के बारे में बात करें, दो चीज़ें, एक तो आपका रिटन टेस्ट होने वाला है, चार गुना बच्चों को रिटन टेस्ट के बाद में ट्रेड टेस्ट के लिए, स्किल टेस्ट के लिए पास किया जाएगा, है ना। और उसके बाद में फाइनल जो आपकी मेरिट आएगी उसमें 85% है जो वेटेज आपका रिटन एग्जाम का रहेगा, और 15% 15% है वो आपका ट्रेड टेस्ट का रहने वाला है। तो कुछ इस हिसाब से आपकी फाइनल मेरिट तैयार होने वाली है। रिटन एग्जाम के सेंटर भी यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं, जैसे कि बेंगलुरु है, उसके बाद में आपका चेन्नई है, हैदराबाद है, मुंबई है, न्यू दिल्ली है, कोलकाता है। मेरे हिसाब से आवेदन करोगे तो आपको एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करने का वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद में आवेदन करने के लिए तो लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा ही दूंगा। स्किल टेस्ट का एग्जाम सेंटर केवल एक ही रहेगा आपका, हैदराबाद में आपका स्किल टेस्ट है वो आयोजित करवाया जाएगा। पहले आपका काम है रिटन टेस्ट को अच्छे नंबर के साथ में क्लियर करने का, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होगा तो ये ये डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जाएंगे, जो भी आप पे लागू होते हैं अच्छे तरीके से रीड कर लेना। Telegram में आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी, जनरल कंडीशंस वगैरह। यहाँ पे देखिए, ये इसीलिए मैं आपको बोल रहा था सात सौ पचास रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में चार्ज रखा गया, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट है। इसलिए तैयारी करो फिर एग्जाम देने के लिए जाओ, है ना। एस सी एस टी दिव्यांग बच्चे हैं या फिर डिपार्टमेंटल है, उनसे यहाँ पे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। ये चीज़ें भी मेंशन कर रखी है। आजकल तो क्या है कि एस सी एस टी वाले बच्चों से भी कुछ न कुछ लिया जाने लग गया है, पीछे किसी को नहीं छोड़ा जा रहा है। तो सभी से रिक्वेस्ट है, तैयारी आप बेहतर तरीके से करें, थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन तैयारी करने के बाद में एग्जाम देने के लिए जाओगे तभी आपके सिलेक्शन के चांसेज बढ़ेंगे। तेईस मार्च से फॉर्म स्टार्ट हुए थे, अभी इसकी डेट को बढ़ा दिया गया, यानी कि अपने बात जैसे कि है लगभग बीस मई तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो, ठीक है। और ऑनलाइन आपको पेमेंट करना होगा, कोई भी दिक्कत है नहीं। अप्लाई करने के लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा रही हूँ करवा ही रहा हूँ। उम्मीद है सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। ये नोटिफिकेशन आपको Telegram चैनल पे मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। जो भी बच्चे एलिजिबल है या फिर आपके भाई बहन कोई फ्रेंड वगैरह जिनके पास में अप्रेंटिसशिप है या फिर जिनके पास में एक साल का एक्सपीरियंस है, उनके साथ में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन कम रहने वाला है, ठीक है। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक करना, और जो बच्चे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको सभी भर्तियों के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you, best of luck.